डियर स्टूडेंट्स, ये मेरा वीडियो नंबर टू, जो पहला जो चैप्टर है वेलवेटीन रैबिट का, उसका जो पार्ट बाकी रह गया था वो है। तो हम कहानी में यहाँ तक थे कि खरगोश ये सोचता था कि सजीव कैसे होते हैं, जिंदा कैसे होते हैं, और उससे इस तरह से होने में कितना समय लगेगा, क्या वो समय आएगा। अब कहानी में आगे क्या है ये देखते हैं। इस कहानी के अंदर नाना नाम की एक औरत खिलौनों की देखरेख करती थी, यानी जितने भी खिलौने थे और वो जो लड़का था, इन सब की वो इंचार्ज थी। लड़का कब सोता है पूरा इंतज़ाम ये करती थी, खिलौनों का रखने का इंतज़ाम ये करती थी। कभी-कभी सारे खिलौने को तो वो अलमारी में ठूस देती थी और इसे वह सफाई समझती थी। खिलौने को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी, क्योंकि और ख़ासकर वो खिलौने जो टिन के बने हुए थे। लेकिन उन खिलौनों में जो खरगोश था वो तो बेचारा मखमल का बना हुआ था, उसे जैसे भी रख दो, टेढ़ा उलट पुलट ठूस कर पटक कर, उस पर इसका कोई असर नहीं पड़ता था। एक बार लड़का सोने जा रहा था, उसका चीनी कुत्ता नहीं मिल रहा था। लड़का उसी के साथ खेलता था और सोता था, वो उसके बगैर रह ही नहीं सकता था। नाना ने उसके बदले में उसे खरगोश को अलमारी से निकालकर बच्चे को दे दिया और कहा, इसी के साथ सो जाओ। कई रातों तक बच्चा उस खिलौने के साथ सोता रहा। दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे। लड़का बिस्तर पर उस खरगोश के लिए घर बनाता और कहता कि यह वह घर है जिसमें असली खरगोश रहते हैं, तुम्हारे जैसे जो असली होते हैं वो रहते हैं। इस तरह से समय बीतता गया। खरगोश पुराना और बदसूरत होता गया। बसंत का मौसम आया। उस मौसम में दोनों बागीचा में वक्त बिताते थे। लड़का उसे ठेला गाड़ी में घुमाता। फूलों के झाड़ियों के पीछे लड़का उसके लिए घर बना दिया था। बच्चियों का चाय पीने के लिए अचानक बुलाया आ गया, यानी घर के मेंबर लोगों ने उस बच्चे को अचानक आवाज़ दी कि बेटा आओ, चाय बन गई है, चाय आकर आप पी लो। नतीजा क्या होता है कि वह खरगोश को छोड़कर घर में चला गया। रात को लड़का सो नहीं सका तो नाना उसे बगीचा में ढूंढने आई, क्योंकि वो खरगोश को बागीचा में ही छोड़कर घर में चला गया था। खरगोश वहीं पड़ा रहा चुपचाप।
वो औरत जो नाना थी, उस खिलौने को वहाँ से उठाई तो खिलौना जो था वो ओस से भींग गया था। उसे अपने एप्रॉन से पोंछते हुए ले गई और उस बच्चे को देते हुए कहा कि देखो, इतनी मनमानी खिलौने के मामले में सही नहीं है, आप संभाल के रखो भाई, ये खिलौने हैं, कुछ भी हो सकता है। बच्चे ने उसे रोका और कहा, सुनो नैनी, ये तुम सही नहीं कह रही हो, मेरे खिलौने को, मेरे इस खरगोश को कुछ नहीं होगा, बल्कि ये खिलौना नहीं, असली खरगोश है, ये जिंदा है, ये सजीव है। जब इस बात को खरगोश सुना, वो बड़ा खुश हुआ। उसे याद आ गई अपने उस स्किन हॉर्स के बात की कि उसने मुझे कहा था कि जब तुम्हें कोई बहुत प्यार करे तो तुम जिंदा हो सकते हो, सजीव हो सकते हो। मानो उसका सपना पूरा हो गया था। अब आगे कहानी में देखते हैं। गर्मी का मौसम था। खरगोश एक दिन अकेले जंगल में खेलने गया। उसने अपने पंजों के बीच से चींटियों को जाते देख रहा था। तभी क्या देखता है कि दो खरगोश जो बिल्कुल उसी के जैसे दिखाई देते थे, वो उसके पास आ गए। वो बहुत अचंभे में पड़ गए कि ये क्या है, ये तो बिल्कुल मेरे जैसे हैं। वो आकर वहाँ उछलते कूदते उसके पास आए। वो बहुत अच्छे थे। उन्होंने उसे पीछे वाले पैर उठाने के लिए कहा कहा कि तुम भी हमारे साथ उछलो कूद लो, हमारे साथ खेलो, हमारे साथ नाचो। मखमली खरगोश ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि उसके पीछे का पैर नहीं था, वह तो खिलौना था और उसे एक तकिए की तरह से एक डब्बे में बनाया गया था जो एक जगह रहता था। हकीकत में उसका पीछे का पैर नहीं था, चूँकि वो खिलौना था, असल तो था नहीं। दोनों असली खरगोश थे। मखमली खरगोश अपने कमी को छुपा रहा था, लेकिन वे समझ गए, उसे कहकर चले गए कि वो नकली खरगोश है। जब तक लड़का आ गया, लड़का उस मखमली खरगोश को इतना प्यार करता था कि वह वह उसे इतना प्यार करता था कि उसे अपने हाथों में उठा लिया। और वो जो खरगोश वहाँ से चले गए थे, जाने का कारण ये था कि ये लड़का जब आया तो उससे वो डर गए थे, इसीलिए जान बचाकर वहाँ से भाग गए। हालांकि जब वो जा रहे थे तो ये खिलौने वाला खरगोश चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था, आओ मैं तुम्हारे साथ खेलूँगा, तुम लोग मेरे साथ खेलो, तुम लोग क्यों जा रहे हो? लेकिन वो वहाँ से चले गए। आगे बढ़ते हैं। एक दिन लड़का बीमार पड़ गया।
लड़के को देखने डॉक्टर साहब आए। जब लड़का ठीक हो गया तो डॉक्टर ने हुक्म दिया, ऑर्डर दिया कि जितने भी खिलौने और किताबें हैं उसमें कीटाणु हो गए हैं। चूँकि ये बच्चा बीमार पड़ा हुआ था और इसके बीमारी के जो कीटाणु थे वो सब खिलौनों में और किताबों में छुपे हो सकते हैं, इसलिए इन सबको जला देना चाहिए। नाना जो वो लेडी थी उन सबको जलाने के लिए माली को दे आई। माली सब्जी तोड़ने में व्यस्त था और वो भूल गया। खरगोश वहाँ से निकल लिया और सोचकर रोने लगा, मैं क्या था और क्या हो गया। इस पर उसके आँख से आँसू टपक गई। आँसू के टपकते ही जहाँ पर आँसू गिरा था वहाँ से एक फूल खिल गया। कहा जाता है कि जो फूल वहाँ पर खिला था उसके आँसू के टपकने से वो दुनिया का सबसे सुंदर फूल था। शायद उतना खूबसूरत फूल किसी ने नहीं देखा था। वो फूल बिल्कुल कप जैसा कटोरानुमा दिखाई देता था और अचानक उसमें से एक परी निकल आई जो जादुई परी थी। वो उसको देखा और उससे पूछा, शायद मैं इसे जानता हूँ, कहीं देखा हूँ। और उसने पूछा, तुम कौन हो? तो उसने, परी ने बताया कि मैं परी हूँ, मैं जादुई परी हूँ और मेरा काम क्या है वो मैं तुम्हें बताती हूँ। दरअसल जितने भी खिलौने होते हैं जो कभी टूट जाते हैं या खेलने के बाद से उन्हें छोड़ दिया जाता है, वो बेकार हो जाते हैं। वैसे खिलौनों को मैं अपने साथ ले जाती हूँ और साथ लाकर उन्हें फिर से बनाकर ज़िंदा कर देती हूँ और उसके बाद से वो सजीव हो जाते हैं, ज़िंदा हो जाते हैं और हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा रहते हैं। लोगों के दिलों में लोग उन्हें खेलते रहते हैं, बच्चे उन्हें खेलते रहते हैं। बहरहाल ऐसा हो गया। उस परी ने उसे भी उठाकर अपने साथ ले गई और जंगल में जाकर जो बहुत सारे खरगोश थे उनमें लाकर रख दिया और उन खरगोश को निर्देश दिया कि देखो, हम तुम्हारे लिए एक नए साथी को लाए हैं, एक दोस्त को लाए हैं, इसलिए तुम्हें जितना हो सके अपने तौर तरीके को सिखाने हैं ताकि इसमें कोई कमी न रह जाए एक अच्छा और असली खरगोश बनने में। उन खरगोशों ने इसको असली बनने में काफ़ी मदद की और इसके बाद से उस परी ने कहा कि अब तुम चाहो तो खेल सकते हो, तुम्हारी मर्जी है, अब तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वो खरगोश सोचा, क्यों ना भाई मैं भी खेलूं, लेकिन मैं कैसे खेल सकता हूँ, मैं तो खिलौना हूँ। ज्यों ही इस बात को उसने सोचा कि अचानक उसके पिछले पैर उठ गए और वो देखा तो सही में उसके पैर असली हो गए थे, यानी वो खरगोश वाकई ज़िंदा हो गया था, सजीव हो गया था। उसे एहसास हुआ, इस परी ने शायद मुझे ऐसा कर दिया है। वह खुशी से पलटकर उस परी का शुक्रिया अदा करना चाहा, लेकिन परी जा चुकी थी। वो काफ़ी खुश हुआ। कुछ दिन के बाद वो जो लड़का था, एक दिन अपने घर से निकलकर बाहर खेलने आया। वो एक पेड़ के पास खड़ा था तो अचानक क्या देखता है कि उसकी तरफ दो खरगोश चले आ रहे हैं। उस लड़के की नज़र एक खरगोश पे पड़ी तो उसे एहसास हुआ, अरे ये खरगोश तो जाना पहचाना लग रहा है, मेरा जो पुराना वाला खरगोश था वो तो बिल्कुल इसी के जैसा था, लेकिन ये तो असली है और वो तो खिलौना था। और इस तरह से जब इस बात को खरगोश ने सुना तो बड़ा खुश हुआ कि आज इसी लड़के की देन है, यानी उसी लड़के की वजह से आज ये खिलौना खरगोश जिंदा बन गया था। उसकी प्यार की वाकई तारीफ़ थी कि उसे इतना प्यार दिया था कि वाकई में ये खिलौना जीवंत हो गया था। यही इसका कहानी कहानी का मेन बात है जो मैंने आपको बता दिया। Thank you.